11.2 आपका टॉपिक है डिफेक्ट ऑफ विजन और उनके करेक्शन। तो बेसिकली डिफेक्ट ये आता किसमें है, हमें सबसे पहले ये देखना है। तो मैंने जो आपको बताया था कि जो पावर ऑफ अकोमोडेशन है लेंस की, उसी के अंदर हमारा कई बार डिफेक्ट आ जाता है, जिसकी वजह से फोकस करने में हमारा दिक्कत होती है और हम कंफर्टेबली फोकस नहीं कर पाते। जो लेंस है वो अपना फोकस करने की एबिलिटी खो देता है। अब देखिए इसमें क्या होता है कि विजन जो होता है पर्सन का वो बिल्कुल ब्लर हो जाता है इन रिफ्रैक्टिव डिफेक्ट्स की वजह से। यहाँ पर आपके तीन रिफ्रैक्टिव डिफेक्ट्स हैं जिनका, जिनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें सबसे पहले आपका आता है मायोपिया, इसके बाद नेक्स्ट जो है वो आता है हाइपरमेट्रोपिया, और फिर थर्ड जो आपका आता है वो है presbyopia. Myopia, hypermetropia and presbyopia, ये आपके तीन रिफ्रैक्टिव डिफेक्ट्स हैं जो आइज़ के अंदर देखे जाते हैं। इन दोनों के एक एक नाम और हैं जो कि कई बार पूछे जाते हैं, ठीक है। इसे हम नियर साइटेडनेस भी बोलते हैं और इसे हम फार साइटेडनेस बोलते हैं। ये याद रखने का अच्छा तरीका ये है, अभी मैं पूरा मैकेनिज्म बताऊंगा, बट मायोपिया के अंदर आपको पास का दिखता है, दूर का नहीं दिखता, तो उसे हम क्या बोलेंगे, नियर साइटेडनेस। और हाइपरमेट्रोपिया के अंदर आपको दूर का दिखता है, पास का नहीं दिखता, तो इसलिए फार साइटेडनेस हो गया। तो ये तीन आपके डिफेक्ट्स होते हैं। अब सबसे पहले आपका बात कर लेते हैं मायोपिया की, ठीक है। तो जो मायोपिया, ये जो डिफेक्ट है मायोपिया, और इधर मैं लिख देता हूँ हाइपरमेट्रोपिया, क्योंकि दोनों के बीच में हमारा बेसिकली क्या होता है, डिफरेंस होता है। तो अगर आप डिफरेंस बना करके पढ़ेंगे तो आपको भी चीज़ें जल्दी याद हो जाएंगी, ठीक है। तो मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया, इन दोनों के अंदर क्या डिफरेंस आता है? सबसे पहले कि मायोपिया के अंदर जो एक पर्सन होता है वो पास के ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख सकता है, बट वो दूर के ऑब्जेक्ट को नहीं देख पाता है, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर क्या होता है, मैंने अभी आपको बताया था कि एक नॉर्मल आई ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर से लेकर के कहाँ तक देख सकती है, इन्फिनिटी तक देख सकती है, ठीक है। तो मायोपिया में आप दूर का नहीं देख पा रहे, तो जो इन्फिनिटी वाला पॉइंट है वहाँ पर ही जो आपकी चेंज आएगा। तो यहाँ पर क्या होता है कि आपका जो इन्फिनिटी वाला फार पॉइंट है वो पास आ जाता है, मतलब इन्फिनिटी फार पॉइंट नहीं रहता मायोपिक आई के लिए, ठीक है। तो अगर मैं पूछूं कि भाई क्या मायोपिक आई के लिए फार पॉइंट क्या होगा, तो वो इन्फिनिटी नहीं होगा, ठीक है, वो इन्फिनिटी से पास आ जाता है, मतलब कि वो कुछ मीटर तक ही बिना चश्मों के देख पाते हैं, ठीक है। तो ये होता है मायोपिया का केस। हाइपरमेट्रोपिया का इसका जस्ट अपोजिट, मतलब कि क्या, हाइपरमेट्रोपिया में आप दूर का देख पाते हैं बट पास का नहीं देख पाते, ठीक है। पास का नहीं देख पाते का क्या मतलब है कि मैंने बताया ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर आपकी एक रेंज है, इतने पास तक आप देख सकते हैं, बट इसके लिए 25 सेंटीमीटर से ज़्यादा हो जाता है। इसके अंदर तो इन्फिनिटी से कम हो गया, ठीक है, यहाँ पे तो इन्फिनिटी से क्या हो गया, कम हो गया। यहाँ पे 25 सेंटीमीटर से जो नियर पॉइंट है, क्योंकि 25 सेंटीमीटर क्या है, नियर पॉइंट, तो यहाँ पे ये इंक्रीज हो जाता है। एक बार मैं दोबारा बताता हूँ, मायोपिया के अंदर क्या होता है कि आप दूर का नहीं देख पाते, दूर का नहीं देख पाते तो हम नॉर्मली कहाँ देख रहे थे, इन्फिनिटी तक देख रहे थे, बट यहाँ पर हम इन्फिनिटी तक नहीं देख पा रहे तो इन्फिनिटी से कम हो गया, भाई उससे कम पर हम देख पा रहे हैं, ठीक है, इन्फिनिटी तक हम नहीं देख पा रहे। ये तो भाई नॉर्मली बच्चों के अंदर यही मिलता है मायोपिया। फिर हाइपरमेट्रोपिया के अंदर क्या है, हाइपरमेट्रोपिया के अंदर हम नॉर्मली पच्चीस सेंटीमीटर तक देख पा रहे हैं, ठीक है, बट आपने देखा होगा बड़े बड़े लोग कुछ कैसे कर, करके पढ़ते हैं, ऐसे दूर रख के तब पढ़ते हैं, ठीक है, क्योंकि उनके लिए पच्चीस सेंटीमीटर से ज़्यादा हो जाता है नियर पॉइंट। तो यहाँ पे जो फार पॉइंट है आपका वो क्या कर गया, पास आ गया, और यहाँ पे जो नियर पॉइंट है आपका वो क्या कर गया, वो बढ़ गया, वो दूर चला गया, ठीक है। तो ये हमारा डिफरेंस आता है दोनों के मैकेनिज्म के अंदर। अभी मैं आपको एक डायग्राम के थ्रू भी ये चीज़ बताऊंगा, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ मायोपिया की, तो मायोपिया के अंदर बेसिकली देखिए क्या होता है कि जो आपका आई है, आई लेंस है, उसका कर्वेचर ज़्यादा बढ़ जाता है। अब कर्वेचर अगर किसी लेंस का बढ़ गया, कर्वेचर बढ़ा, तो कर्वेचर की वजह से क्या होगा, मैंने आपको बताया था कि जो ये जल्दी फोकस करने लगेगी, ठीक है, जल्दी फोकस करेगी, जल्दी फोकस करेगी तो इस केस में क्या होता है कि रेटिना के आगे ही इमेज आपकी फॉर्म हो जाती है, ठीक है, मायोपिक आई के अंदर, वो भी मैं इमेज के अंदर आपको शो करूंगा, ठीक है। इसके अंदर जस्ट अपोजिट हो जाता है, इसके अंदर कर्वेचर हमारा डिक्रीज होने की वजह से रेटिना के पीछे इमेज बनती है, ठीक है। अब भैया रेटिना के ऊपर इमेज बनेगी तभी तो आपको दिखेगी, चाहे आगे बन जाए चाहे पीछे बन जाए तो वो आपको दिखेगी ही नहीं, दोनों केसेस में अपोजिट हो रहा है, ठीक है। तो अब इसके अंदर क्या होता है, मायोपिया के अंदर जो आपकी आईबॉल होती है ना, वो इलोंगेट कर जाती है, वो बढ़ जाती है, आईबॉल का साइज इंक्रीज कर जाता है, ठीक है। तो आईबॉल का साइज क्या कर गया, बढ़ गया, ठीक है, मायोपिया के अंदर। हाइपरमेट्रोपिया के अंदर जस्ट अपोजिट मान लीजिए कि यहाँ पर आईबॉल का साइज क्या हो जाएगा, आईबॉल का साइज क्या हो जाएगा, यहाँ पे डिक्रीज हो जाएगा। ये आप चीज़ें लिखते रहिएगा, डिफरेंस बनाते रहिएगा, ठीक है, याद करना बहुत आसान है इसे। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप आगे जाके डॉक्टर बनते हैं तो ट्रीटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। किसी भी डिसीज, डिसीज तो आपने देख लिया, मैकेनिज्म देख लिया, बट उसका ट्रीटमेंट पार्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ट्रीटमेंट की अगर मैं बात करता हूं तो देखिए यहाँ पर मायोपिया के अंदर जो करेक्टिव लेंस जिन्हें हम बोलते हैं वो यहाँ पर कौन से हैं, कॉन्केव, ठीक है। अब कॉन्केव लेंस क्यों यूज करे जाते हैं ये मैं अभी आपको बताऊंगा, ठीक है, डायग्राम के थ्रू बताऊंगा तो वो आपको चीज़ें ज़्यादा समझ में आएंगी। अभी मैं थियोरेटिकल पोर्शन आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर जस्ट अपोजिट, यहाँ पर आपके कौन से लेंस यूज करे जाएंगे, वो आपके कॉन्वेक्स लेंस यूज़ करे जाएंगे, ठीक है, हाइपरमेट्रोपिया के अंदर। अब यहाँ पर कॉन्केव लेंस जो है बेसिकली क्या करते हैं, जब मैंने आपको बताया था कि भाई इमेज रेटिना से आगे बन रही है तो कॉन्केव लेंस क्या करेंगे, भाई कॉन्केव लेंस आपका डाइवर्जिंग लेंस होता है, ठीक है, कॉन्केव लेंस कैसा होता है आपका, डाइवर्जिंग लेंस होता है। तो ये क्या करेगा, ये उस इमेज को, ये उस रेज को क्या करेगा, डाइवर्ज कर देगा। डाइवर्ज करेगा तो उसे रेटिना पर लेकर आ जाएगा। ये अभी कैसे होता है ये मैं बताऊंगा। इसके अंदर क्या हो रहा था भाई, इसके अंदर आपकी इमेज रेटिना से पीछे बन रही थी, मतलब हमें रेटिना पर लेके आनी है, मतलब आगे लेके आनी है। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम कन्वर्ज करेंगे। कन्वर्ज करेंगे तो कौन सा लेंस यूज करेंगे, कॉन्वेक्स लेंस यूज कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको हाइपरमेट्रोपिया हो गया।
तो ये दोनों के अंदर हमारा डिफरेंस था। एक बार मैं दोबारा बता देता हूँ डिफरेंस क्या है कि मायोपिया के अंदर तो आप दूर की चीज़ें जो हैं वो नहीं देख पाते, पास की चीज़ें आसानी से देख लेते हैं। और जनरली जो बच्चे होते हैं उनके अंदर यही चीज़ मिलती है, ठीक है। हाइपरमेट्रोपिया के अंदर क्या है, वैसे ऐसा नहीं है कि एज रिलेटेड इसमें कोई लिंक नहीं है एज का, ठीक है, बट जनरल मैं अगर बात बताऊँ तो उसके अंदर ये चीज़ देखी गई है। वहीं पर मैं हाइपरमेट्रोपिया की बात करता हूँ तो हाइपरमेट्रोपिया में आपको दूर का तो दिख जाएगा बट पास का नहीं दिखेगा। अब वो ऐसा क्यों होता है? वो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि नॉर्मल आई की जो रेंज होती है वो 25 सेंटीमीटर से इन्फिनिटी तक होती है, बट मायोपिक आई की जो रेंज है वो 25 सेंटीमीटर से लेस देन इन्फिनिटी हो जाती है, ठीक है। लेस देन इन्फिनिटी क्यों? क्योंकि आप इन्फिनिटी तक नहीं देख सकते, वो तो एक जनरल नॉर्मल आई आपको देखने के लिए कर रही है, आप कुछ आ, कुछ मीटर तक आप देख सकते हो, ठीक है, वो डिपेंड करता है। और फिर जो ये लेंस हम यूज करते हैं ना वो डिफरेंट पावर के यूज करते हैं, आपने सुना होगा, ठीक है, कि भाई किसके अंदर कितना ज्यादा डिफेक्ट आ गया है उसके बेसिस पर। इसके अलावा हमने ये मतलब जब हमने यहाँ पे इन्फिनिटी देखा, मतलब इन्फिनिटी से डिक्रीज कर गया है, तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जो नियर पॉइंट था वो ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर से इंक्रीज कर गया था, ठीक है। अब यहाँ पर हमने देखा कि जो जो साइज है, आई बॉल का साइज है वो बढ़ गया, ठीक है, हाइपरमेट्रोपिया के अंदर वो साइज कम हो गया, ठीक है। यहाँ पर रेटिना से पहले इमेज बन रही थी, यहाँ पर रेटिना से पीछे इमेज बन रही थी। यहाँ पर आप कॉन्केव लेंस यूज कर रहे थे जो कि एक डाइवर्जिंग लेंस है, यहाँ पर आप यहाँ पर आप कॉन्वेक्स लेंस यूज कर रहे हैं जो कि एक कन्वर्जिंग लेंस है। तो दोनों ही केसेज में क्या हो रहा है कि आपकी इमेज को रेटिना पर लाने की कोशिश करी जा रही है और दोनों डिफेक्ट बिल्कुल अपोजिट हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि एक्चुअल में रे डायग्राम्स में अगर मैं दिखाऊँ तो जो मायोपिक आई है या फिर हाइपरमेट्रोपिक आई है वो कैसे दिखती है। ये डायग्राम आपकी बुक का ही है, तो आप अपनी बुक को भी ओपन कर सकते हैं। तो ये देखिए, जब हम बात करते हैं मायोपिक आई के लिए, तो मायोपिक आई के लिए मैंने जैसा आपको बताया था, मायो मायोपिक आई का मतलब है कि जिस आई को मायोपिया हुआ हुआ है, ठीक है। तो मायोपिक आई के अंदर मैंने क्या बताया आपको कि जो फर्स्ट वाला हम डायग्राम देखते हैं, इसके अंदर क्या है कि जो फार पॉइंट है वो एक डिस्टेंट होता है, मतलब कि नॉर्मल आई के लिए जो विजन मैंने आपको बताया था वो कहाँ से कहाँ तक था, उसकी रेंज उसकी रेंज थी 25 सेंटीमीटर से इन्फिनिटी तक, मतलब कोई भी नॉर्मल आई इतनी दूर तक देख सकती है। तो ये वाला हो गया नियर पॉइंट, ये वाला हो गया फार पॉइंट। तो इसमें फार पॉइंट मायोपिक आई के लिए फार पॉइंट क्या होता है, एक डिफाइंड होता है, मतलब इन्फिनिटी नहीं होता। तो एक डिफाइंड फार पॉइंट हो गया मायोपिक आई के लिए। तो मतलब अगर आप कुछ दूरी तक देख रहे हो तो, तो आपकी रेटिना पर इमेज बनेगी, पर जैसे ही रेज हमारी कहाँ से आई, इन्फिनिटी से आई, जैसे ही रेज इन्फिनिटी से आई तो जो इमेज है मायोपिक आई के अंदर वो कहाँ बनने लगी, रेटिना से पहले बनने लगी। और जब रेटिना से इमेज पहले बनने लगी तो आपको वो क्लियरली जो इमेज है वो दिखाई नहीं देगी। तो ऐसा जब आप बिना चश्मे के, किसी को भी मायोपिया है जिसे दूर का नहीं दिखता, तो वो जब वो बिना चश्मे के देखता है तो ये कंडीशन हो रही होती है उस समय पर। अब उसके बाद क्या हुआ, सी जो पॉइंट है, जो फिगर है, इसके अंदर क्या हुआ कि अब आपने आई लेंसेज लगा लिए, मतलब कि अब आपने जो स्पेक्स हैं अपने वो पहन लिए। तो तब क्या हुआ कि जो इन्फिनिटी से रेज आ रही थी वो मिलनी तो चाहिए थी पहले ही, बट यहाँ पे हमने कॉन्केव लेंस लगा दिया। कॉन्केव लेंस लगाते ही क्या हुआ कि वो स्लाइटली डाइवर्ज हो गई रेज, और वो रेज हमारी कहाँ पे कन्वर्ज हुई, फिर फर्दर रेटिना पे कन्वर्ज हुई। रेटिना पे कन्वर्ज हुई तो उनकी इमेज रेटिना पर बन गई और हमारा जो मायोपिया है उसका करेक्शन हो गया। तो ऐसे लेंसेज का यूज़ करके हम मायोपिया का करेक्शन कर सकते हैं। तो ये वाली कंडीशन है जब आपने चश्मे नहीं पहने हुए, ये वाली कंडीशन है जब आपने पहन लिए, बस इतना अंतर है। अब अगर आप कहें ये वाली कंडीशन, तो ये वाली कंडीशन वो कंडीशन है कि बिना चश्मे के आप कितनी दूर तक कोई ऑब्जेक्ट को क्लियरली देख सकते हैं, तो ये वो वाली कंडीशन है, ठीक है, कि आपके लिए फार पॉइंट कितना है। अभी चेंज हो सकता है, अभी किसी का पावर बहुत ज़्यादा होती है, किसी की कम होती है, ठीक है, तो ये चेंज हो सकता है पर्सन टू पर्सन। इसके बाद हाइपरमेट्रोपिया, हाइपरमेट्रोपिया के अंदर क्या होता है कि जो नियर पॉइंट है 25 सेंटीमीटर, ये इंक्रीज कर जाता है। इंक्रीज कर गया तो दूर दूर थोड़ा दूर रख के पढ़ा तो पढ़ा जा रहा है। जैसे ही आप उस चीज़ को पास करेंगे, मतलब कि 25 सेंटीमीटर पर ले आएंगे या उससे स्लाइटली ज़्यादा, तो क्या होगा कि जो इमेज है वो रेटिना से पीछे बन रही है, या रेटिना रेटिना से पीछे बन रही है, रेटिना से आगे बने या रेटिना से पीछे बने, आपको दिखाई नहीं देगा। तो वो पर्सन जिनके जिनको पास का नहीं दिखता, तो उस कंडीशन में इमेज यहाँ बन रही होती है। फिर हमने इसे करेक्ट कैसे करा, कॉन्वेक्स लेंस का यूज़ कर लिया। कॉन्वेक्स लेंस का जब यूज़ करा तो क्या हुआ कि जो उसने थोड़ा ज़्यादा कन्वर्ज करा रेज को फर्दर, और वो रेज हमारी रेटिना पर आकर कन्वर्ज हो गई और हमारी इमेज रेटिना पर फॉर्म हो गई और आपको दिखने लगा। यह है correction for the hypermetropic eye, ठीक है, मतलब कि हाइपरमेट्रोपिया को आप कैसे करेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने हाइपरमेट्रोपिया एंड मायोपिया दोनों ही जो टॉपिक हैं उन्हें बहुत डिटेल में डिस्कस करा, और ये जो दोनों टॉपिक हैं ये याद करने बहुत ज़रूरी हैं। इसके अलावा हम बात कर लेते हैं प्रेसबायोपिया की, जो कि हमारा थर्ड आप कह सकते हैं रिफ्रैक्टिव डिफेक्ट है, ठीक है। तो जो प्रेस प्रेस बायोपिया है, बेसिकली इस प्रेस बायोपिया के अंदर क्या होता है कि आपने देखा होगा अपने घर में जो बड़े लोग हैं उनकी, ये ये आपने सुना भी होगा कि एज के साथ साथ ना उनकी जो आई साइट है वो वीक होने लगती है, ठीक है। तो और उसमें क्या होता है कि जो अकोमोडेशन की पावर मैंने आपको बताई थी आई लेंस की, मतलब वो अपनी जो चेंज कर रहा था कि कभी कर्वेचर ज़्यादा कभी कर्वेचर कम, वो हमारा एज के साथ डिक्रीज़ करता है। क्यों डिक्रीज़ करता है? क्योंकि भाई जैसा पता है आपको, जैसे एज बढ़ती है मसल भी हमारी वीक होती जाती हैं, ठीक है। कोई भी मशीनरी है एज के साथ वो वीक होती चली जाती है। तो यहाँ पर जो एज पर्सन है वो हमारा उनके पा, पास के ऑब्जेक्ट वो कंफर्टेबली नहीं देख पाते बिना करेक्टिव लेंसेज के, ठीक है। इसके अलावा ये हमारा जो ग्रेजुअल इसके अंदर वीकनिंग होती है सीलरी मसल्स के अंदर, मैंने आपको बताया था कि ऐसी कुछ मसल्स होती हैं जो कि हमारा लेंस को पकड़ के रखती हैं, ठीक है। तो ये हमारी सीलरी मसल्स होती हैं। इन सीलरी मसल्स में हमारा क्या है कि ग्रेजुअल वीकनिंग होने लगती है, ठीक है, कब? ओल्ड एज में, ठीक है, जैसे जैसे ओल्ड एजेस आती हैं। फिर इसके बाद जो हमारा आई लेंस है इसकी भी फ्लेक्सिबिलिटी डिक्रीज कर जाती है। फ्लेक्सिबिलिटी डिक्रीज करेगी तो ये इसका कर्वेचर चेंज नहीं हो पाएगा, ठीक है, जिसकी वजह से आपकी पावर ऑफ अकोमोडेशन वो सही नहीं बैठ पाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ कंडीशन आती है, इस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं? प्रेसबायोपिया बोलते हैं। अब ये <coughs> सॉरी, तो ये जो प्रेसबायोपिया है ये कई बार मतलब आप इसे करेक्शन के लिए जनरली बायफोकल लेंसेज का हम यूज़ करते हैं। बायफोकल लेंसेज का जब हम यूज़ करते हैं तो उसके अंदर हमारा दोनों ही लेंसेज होते हैं, ठीक है। आपने बायफोकल लेंसेज देखे होंगे, किसी के चश्मे आपने देखे हैं कि उन चश्मों के अंदर क्या होता है कि यहाँ पर एक अलग से सर्कल होता है। ये जनरली आप बड़े लोगों के जो स्पेक्टिकल्स हैं उनके अंदर देखेंगे, और यहाँ पर अलग होता है पोर्शन। तो जो ऊपर वाला पोर्शन है ये वाला होता है कॉनकेव, जो कि आपको दूर का देखने के लिए हेल्प करता है, उन पर्सन को दूर का देखने के लिए हेल्प करता है, ठीक है। और जो नीचे वाला होता है ये आपका होता है कॉन्वेक्स, जो कि आपका पास के देखने के लिए हेल्प करता है, ठीक है। तो ये कंडीशन आती है प्रेसबायोपिया के अंदर, जिसे हम बायफोकल लेंसेज के थ्रू करेक्ट कर सकते हैं। लास्ट टॉपिक जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ वो है आपका एक बॉक्स जिसके अंदर हम हमें दे रखा है थिंक इट ओवर, ठीक है। तो ये वाला बॉक्स है जो आप पढ़ सकते हैं, इसे मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ जिससे आपको ईजी रहेगा समझने में। तो देखिए इन्होंने इसके अंदर क्या बोल रखा है, आपने सुना होगा कि आई डोनेट करी जाती हैं, ठीक है। तो आई डोनेशन बहुत ही एक इंपॉर्टेंट और एक नोबल काम है, क्योंकि यहाँ पर आप किसी दूसरे पर्सन को जो कि देख नहीं सकता उसे आप एक देखने का ज़रिया आप दे रहे हैं। तो यहाँ पर अगर एक मैं बात बताऊँ तो आप सोचते हैं कि क्या आइज़ आपकी आपकी डेथ के बाद भी ज़िंदा रह सकती हैं? तो यस, ये करेक्ट है कि आपकी आइज़ किसी की डेथ के बाद भी ज़िंदा रह सकती हैं। अब अगर मैं बात करूँ नंबर की तो जो भी डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनके अंदर 35, ये एक एस्टिमेट है कि 35 जो मिलियन पीपल हैं वहाँ के, वो हमारे ब्लाइंड हैं, वो देख नहीं सकते, 35 मिलियन पीपल। और इस 35 मिलियन पीपल में से बेसिकली इन 35 मिलियन पीपल में से जो 4.5 मिलियन पीपल हैं वो हमारे क्या है, कॉर्नियल उनको ब्लाइंडनेस है। कौन सी ब्लाइंडनेस है? कॉर्नियल ब्लाइंडनेस, बेसिकली उनके कॉर्निया के अंदर प्रॉब्लम है, ठीक है। तो बाकी चीज़ें भी अफेक्ट हो सकती हैं बट इनके कॉर्निया के अंदर प्रॉब्लम है, ठीक है। अब ये इसे हम बोलते हैं कॉर्नियल ब्लाइंडनेस। अब ये जो कॉर्नियल ब्लाइंडनेस है इसमें से भी मतलब 4.5 क्या 60% अगर हम निकालें तो उसमें से जो 60 परसेंट हैं वो हमारे बच, बच्चे हैं, मतलब चिल्ड्रंस हैं, ठीक है। जो भी प, मतलब टोटल अगर हम इसका 60 परसेंट निकाल लें तो वो बच्चे हैं और उनकी एज जो एस्टिमेट करी गई वो 12 ईयर्स से लेस है, मतलब कि below the 12 year of age. तो वो बच्चे कॉर्नियल ब्लाइंड हैं 60 परसेंट फोर पॉइंट फाइव का, ठीक है। तो ये पूरा एक कह सकते हैं आप आंकड़ा है, एक नंबर है जो कि आपको बताता है कि किस आ, मतलब कितनी बड़ी प्रॉब्लम है ये ब्लाइंडनेस की, और जो देख नहीं सकते मतलब एक्चुअल में उन्हें ही पता है कि आइज़ की क्या कीमत है, ठीक है। तो हम मरने के बाद अपनी आइज़ को डोनेट कर सकते हैं। इसका कुछ एक प्रोसीजर है जिसे मैं आपको डिस्कस करूंगा। देखिए, कुछ कंडीशंस होती हैं जिन कंडीशंस के अंदर आप अपनी आइज़ को डोनेट कर सकते हैं और कुछ कंडीशंस होती हैं जिनके अंदर आप डोनेट नहीं कर सकते हैं। तो वो कर, मतलब डोनेट करने का बात ये है, करने की बात यह है कि वो आ, किसी पर्सन के अंदर ट्रांसप्लांट नहीं करी जा सकती। करने के लिए आप उन कंडीशन में भी डोनेट कर देंगे। अभी मैं बताऊंगा कि क्या है क्या नहीं। देखिए क्या होता है, अभी मैं वो कंडीशन बता रहा हूँ जिनके अंदर आपका जो पेशेंट है, दूसरा पेशेंट है, वो आपकी आइज़ को रिसीव कर सकता है, ठीक है। तो आपका कोई भी एज ग्रुप हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता, कोई भी एज ग्रुप हो, एनी एज, ठीक है, एनी एज ग्रुप। उसके अलावा कोई भी सेक्स हो सकता है किसी भी पर्सन का। ऐसा नहीं है कि मेल की मेल को लगेगी, फीमेल की फीमेल को लगेगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कोई भी सेक्स हो सकता है पर्सन का। इसके अलावा जो लोग चश्मे यूज़ करते हैं, ठीक है, स्पेक्टिकल्स यूज़ कर, करते हैं, ऐसा नहीं है कि वो डोनेट नहीं कर सकते, ठीक है, तो वो भी डोनेट कर सकते हैं ये आई आइज़ को डेथ के बाद। इसके अलावा अगर कोई किसी पर्सन का कैटरेक्ट का कैटरेक्ट का किसी का ऑपरेशन हुआ है तो वो भी डोनेट कर सकता है आइज़ को। कोई पर्सन अगर डायबिटिक है, डायबिटिक है वो भी डोनेट कर सकता है अपनी आइज़ को। किसी को अगर बीपी की प्रॉब्लम रहती है, हाइपरटेंशन है, ठीक है, वो भी डोनेट कर सकता है आइज़ को। किसी को अगर अस्थमा की प्रॉब्लम है तो वो भी डोनेट कर सकता है आई को। अगर आ, मतलब वो सभी लोग डोनेट कर सकते हैं जिनको कि कोई कम्युनिकेबल डिसीज़ नहीं है, मतलब कि दूसरे में ट्रांसमिट नहीं हो सकती, वो सभी लोग डोनेट कर सकते हैं। अब इसका प्रोसीजर क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इसकी देखिए प्रोसीजर के लिए आपको जो आई बैंक है उस आई बैंक को आपको इन्फॉर्म करना होता है। जो आई आई बैंक वाली टीम है वो आती है, वो 10 से 15 मिनट के अंदर वो आइज़ को रिमूव करती है और 10 से 15 मिनट में वो प्रोसीजर हो सक हो जाता है। अब ये प्रोसीजर कई बार आप हॉस्पिटल पर भी करा सकते हैं, ये प्रोसीजर आप घर पर भी करा सकते हैं। याद रखिएगा इसके अंदर कोई भी जो डिसफिगरमेंट नहीं होता, पर्सन के फेस में कोई भी डिसफिगरमेंट नहीं होता, बहुत ही सिंपल प्रोसीजर होता है जिसके अंदर आइज़ को ईजीली रिमूव कर लिया जाता है। तो ये हम ये तरीका हो गया जिससे कि आप डोनेट कर सकते हैं। अब कुछ कंडीशंस ऐसी होती हैं जिनके अंदर आप डोनेट नहीं कर सकते, तो इसमें आप डोनेट कर सकते हैं, ठीक है। और कुछ कंडीशंस ऐसी हैं जिनके आप अंदर आप डोनेट नहीं कर सकते, वो कंडीशन मैं बताऊंगा। वो कंडीशन क्या है? उन कंडीशंस के अंदर हमारा आता है कम्युनिकेबल डिसीज़ ही, मतलब बेसिकली वो डिसीज़ जो दूसरे में ट्रांसमिट हो जाएं, जैसे कि एड्स, ठीक है, एड्स वाले पर्सन कभी भी किसी दूसरे पर्सन को आइज़ डोनेट नहीं कर सकते। इसके अलावा अगर किसी को हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस है बी और सी कुछ भी हो, ठीक है, वो भी डोनेट नहीं कर सकते आइज़ को। इसके अलावा तीसरी कंडीशन जो हमारी इसके अंदर आती है वो है रेबीज़। रेबीज़ के अंदर भी आपका वो पर्सन डोनेट नहीं कर सकता। एक्यूट ल्यूकेमिया, ये सब चीज़ें आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। ल्यूकेमिया, एक्यूट ल्यूकेमिया के अंदर भी पर्सन डोनेट नहीं कर सकता आइज़ को। इसके अलावा टेटनस, बहुत से नाम आपने सुने होंगे, ठीक है। इसके अलावा टेटनस नहीं, टेटनस में नहीं कर सकता, कोलेरा में नहीं कर सकता, कोलेरा के अलावा मेनिंजाइटिस और एंसेफेलाइटिस के अंदर भी नहीं कर सकता। मेनिंजाइटिस का मतलब क्या होता है बेसिकली, जो आप आगे जाके पढ़ेंगे, वैसे ब्रेन के ऊपर मेनिंजेस होती हैं, मेम्ब्रेन्स होती हैं कुछ, उनके अंदर जब इन्फ्लामेशन आ जाती है तो उसे हम बोलते हैं मेनिंजाइटिस, और जब ब्रेन के अंदर खुद इन्फ्लामेशन आ जाती है उसे हम बोलते हैं इंसेफेलाइटिस, ठीक है। तो इन दोनों कंडीशंस के अंदर भी जो पर्सन है वो डोनेट नहीं कर सकता आइज़ को। और यहाँ पर मैं आपको लास्ट में तो ये, ये एक इंपॉर्टेंट चार्ट है जो कि आप ड्रॉ कर सकते हैं। अ, कई बार ये चीज़ पूछ ली जाती है कि कौन से पर्सन है, अ, जो, अ, डोनेट कर सकते हैं, हालांकि बहुत कॉमन क्वेश्चन नहीं होता ये। अब बात ये आती है कि कई बार, अ, एक लाइन दे रखी है कि जो एक, अ, जो एक पर्सन है वो अपनी आईज़, मतलब वो अपनी आईज़ के थ्रू विजन दे सकता है दो कॉर्नियल ब्लाइंड पर्सन को, ठीक है, दो कॉर्नियल ब्लाइंड पर्सन को। तो ऐसा कैसे पॉसिबल है? क्योंकि देखिए ये थोड़ा सा डीप टॉपिक है, आपकी बुक के अंदर ये चीज़ नहीं दे रखी है, तो थोड़ा एक्स्ट्रा टॉपिक है ये, अ, क्योंकि समझाने के लिए बताना पड़ेगा आपको। जो कॉर्निया होता है बेसिकली उसके अंदर फर्दर अगर हम देखें तो पांच लेयर होती हैं, ठीक है, एपिथेलियम, अ, बहुत सारी लेयर हैं, पांच हैं, उनके अलग अलग नाम है, बट आपको याद नहीं करना उनका नाम। आपको सिर्फ क्या चीज़ मैं समझाना चाह रहा हूँ कि एक पर्सन दो कॉर्नियल ब्लाइंड पर्सन को विजन कैसे दे सकता है, ये चीज़ मैं समझाना चाह रहा हूँ। तो अगर कोई भी प-, वो, अ, कोई भी मान लीजिए लेयर है एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, पांच लेयर हैं, तो अगर मान लीजिए कोई भी डिफेक्ट है, पहली तीन लेयर के अंदर डिफेक्ट है, तो आपको ज़रूरी नहीं है कि भाई पांचों के पांचों लेयर को ही रिप्लेस करना है, आप पहली तीन लेयर को रिप्लेस कर दीजिए, ठीक है, बाकी दो लेयर तो उसकी सही है, तो पहली तीन लेयर को रिप्लेस कर दिया, ठीक है, तो काम चल गया। अब उसमें से, अ, पहली तीन लेयर को तो उसमें लगा दिया, बा-, बाकी बची जो, दो लेयर, भाई जिससे आपने आई ली है उसके कॉर्निया के अंदर दो लेयर बची, ठीक है। अब ऐसा भी कोई पेशेंट आएगा जिसकी इन फोर्थ और फिफ्थ लेयर में डिफेक्ट हो, पहली तीन सही हो, तो वो उसमें लगा दिया। तो इससे क्या पता चला कि आपका एक कॉर्निया से, अ, दो पर्सन की आई सही हो गई, ठीक है। तो ऐसा करके आप दो कॉर्नियल ब्लाइंड जो पर्सन हैं बेसिकली, अ, उन्हें आप क्योर कर सकते हैं, उन्हें आप ठीक कर सकते हैं। तो बहुत ही एक नोबल काम है जिसके थ्रू आप किसी को विजन प्रोवाइड कर सकते हैं। इसी के साथ आपका ये जो टॉपिक है आई, ये मेरी तरफ से कंप्लीट होता है। इसके आगे फिर आपका फिजिक्स का पोर्शन स्टार्ट होता है, जो कि आप फिजिक्स, अ, के टीचर्स से पढ़ेंगे। यहाँ तक था बायोलॉजी का पोर्शन जो कि मैंने कवर करा। Thank you.